हलो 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 एवरिवान नमश्कार आदाब सत्रियकाल की हाल चाल मैं हूँ डॉक्टर परमजीत आद देख रहे हैं डॉक्टर एडुकेशन डड़े तुड़े मैंने कोई पोल नहीं किया क्योंकि आप में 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 टॉपिक छोड़के सारे दूसरे वाले चूज कर लेते हैं ब क्यों और कैसे उसे प्रिवेंट कर सकते हैं और आगे क्या करना है राइट सो लेट्स टॉक अबाउट इट सो फस्ट फॉल हार्ट अटैक में क्या दर्द होना कंपलसरी या एफेक्यू जैसी बात हो जाती है कंपलसरी नहीं है हार्ट अटैक साइलेंट भी हो सकता है किसको होता है silent heart attack पहली बात क्या होता है heart attack और heart attack में क्या होता है symptom क्या होते है treatment क्या होता है आए जानते हैं देखिए हाट का काम है आपके सारे शरीर को खून पंप करना आपके heart के अंदर एक तरफ से खून आएगा वो दूसरे तरफ pump कर देगा बहुत सिंपल सी फंडा है लेकिन heart को भी काम करने के लिए खून चाहिए तो क्या होता है इसी खून से इसी pump से तीन नसे निकलती है heart के अंदर जाने वाली जो के आपके heart को supply करती है खून तो ऐसी नसे होती है जो आप देख सकते हैं अगर देख पा रहे हैं यहां पर एसे sorry for this अजीव-जीव साह है तो यह heart के खून की नसे अजीज निकलती है जो heart को cover कर देती है और यह इसे खून की नसे जो होती है एक particular मोटी नस अयोटा से निकलती है और सारे हाट के अदर ऐसे पैल जाती है अब इनमेंसे कहीं पर भी ब्लॉकेज हो जाए ब्लॉकेज का मतलब क्या इसमें से कहीं पर भी कोलेस्टरॉल जमा हो जाए वहां पर प्लेटलेट्स जमा हो जाए Atherosclerosis कहते हैं तो आपको attack आने के chances होते है अटाक का मतलब ही है कि हाट के किसी एक हिस्से को खोन कम जा रहा है या नहीं जा रहा है कम जा रहा है तो क्या होगा आपको एंजाइना होगा यैंने चेस्ट में पेन होगा क्योंकि आपके गरीब हात को और कुछ नहीं समझता हाथ को कि यह भही मैं चल रहा हूँ फिर रहा हूँ और इनको खून कम दे रहे हैं मैं इतना रोज-रोज काम कर रहा हूं, रुख भी नहीं रहा हूं, यह मेरे को खून कम दे रहे हैं, बता हो, तो वो क्या करता है, पैन पैदा करता है, तो इसलिए आपको अगर पहले-पहले क्या होगा, इनिशेली पैन होगा, सिर्फ चलने फिरने पे, सिर्फ दौडने पे, सिर्फ ज्यादा काम करने पे, एक्जर्शनल पेन, इस बेसिकली इन जाईना, कभी-कभी फिर जैसे-जैसे वो बढ़ता जाएगा, रेस्टिंग पेन, बैठे-बैठे दर्द हो रहा है, पेन इस बेसिकली इक्वल टू यूर हार्ट क्राइंग फॉर ऑक्सिजन, इस पहले समझो, जाम लगा है, उसके बाद होता क्या है, दर्द हो रहा है, आगे चलके क्या होता है, दर्द इतना बढ़ जाता है, पेन इतना बढ़ जाता है, कि आपका हार्ट का उस हिस्से में डैमेज होना शुरू हो जाता है, पर्मनेंट डैमेज होना शुरू हो जाता है मान लो एक नस 100% बंद होगी तो permanent damage अगले 3-6 गंटे तक शुरू हो जाता है तो पहले 3-6 गंटे golden opportunity होती है अगर वो 3-6 गंटे में नस खुल गई कैसे खुल जाएगी भी या अपने आप थोड़ी खुल जाएगी कई बार ऐसा भी होता है आते जाते एक कलॉट आया पहले से आदी बंद नस में फसा और फिर आपने जोर से खासा या आपने खादी दवा खाली खुल पतना करने की और वो निकल गया ये किस्मत वालों के साथ होता है किस्मत वालों के साथ होता है हर एक के साथ ऐसा नहीं होता हार्ट के केस में ऐसा नहीं होता है दिमाग के केस में ऐसा होता है दिमाग में जब स्ट्रोक होता है तब ये ऐसा जरूर होता है लेकिन हार्ट के केस में रसना नहीं है कि impossible नहीं है possible हट है कि यह सागए हो से चता है हाट का एक हिससा एक हिस्सा सना कि साट की हिस्षा कमज़र हो सथाDown उबर आधी भी हो जाती है आधी से कम भी हो जाती है और हाट रुक भी जाता है अटायक आने पर डिपेंट करेगा कितनी बड़ी नस्थ में ब्लॉकईज है यसे पेड की एक टहनी कटे तो कोई प्रोब्लम नहीं लेकिन पेड की जड़ काट दो तो पेड गया उसका एक्जि प्राफी करना जगॉरी होता है जिस्से हमें एक ही टेस्ट हां ऑने के बाद पटा चल सकता है बार-बार हाटी कि खुन की नसों में ब्लड ब्लड सप्लाय कम है हाट को दिखते हैं अल्टरसाउंड के अंदर तो हम देख सकते हैं गास्तिाइशुरुब्वभ और समस्टाइश तरह थे पक्रामार की हमार्द हो गांद करना सबग में nggak दिस competitor इत्क्युक में हिस्से स्कता सब्सक्राइश जाएक में मुझा भूछ ज़्याद़ टृट कनसे वह रोग संस्टाइश्वरा अलग है कि लेकिन यहां तरफ होगा नई कहा होगा एbased के टिपिकल केसे बहुत होते हैं हब के ुखता है यहां पर हिस्से में अगर नहिए तो जाव में भीधिन हो सकता है कंडे यहां यहाँ पर अगर पें यहाँ पर अगर खून नहीं गया तो यहाँ से आपके बाएं तरफ जा सकता है हाथ में हो सकता है नीचे अगर खून नहीं जा रहा तो आपके नीचे पेट में भी दर्द हो सकता है यहाँ तक के पीठ का भी दर्द हो सकता है बाई तरिफ का कई बार हा पता चल जाता है ECG में हाट अटेक आ तो नहीं रहा या चुका तो नहीं है हाट में कोई डैमेज तो नहीं हुआ इको से हाट में कोई structural abnormality नहीं कुछ छेज तो नहीं है वह पता चलती है है तो यह होते हैं बदर्द सबको होगा क्या नहीं किसको नहीं होता जिसकी नस खराब हो गई अगर वह मर जाए हाट को जाने वाली तो आपका हाट को कुछ भी हो जाए आपको पता नहीं चलेगा क्यों मरेगी आपकी इरेक्टरिकल नस शुगर डाइबिटीज अनकंट्रोल डाइबिटीज बहुत जादा वाइटमिन बी ट्वल्ड डेफिशेंसी नस एक्चुली में नियूरोपैथी किसी कारण से हो जाए इंफेक्शन हो जाए कुछ हो जाए वहाँ पर तो नसों में प्रॉब्लम हो तो सा heart attack के लिए regular test कराओ heart attack के कारण देखो और उस से बचो कारण क्या है क्यूं होता है heart attack number one reason है stress यह heart के अंदर खुण की नसों में cholesterol कम से कम होगा तो भी deposit होगा cholesterol नहां के बराबर होगा तो भी deposit होगा अगर वहां crack आएङगी अगर वहां stress होगा वहां पर cigarette BD तंबाकू के वज़े से elasticity कम हो जाएगी तो the biggest reason of heart attacks is stress, second biggest smoking, cigarette BD तंबाकू तो उसके बाद में उमर, age, aging के साथ क्या होता हो, वैसी है आपकी खून की नसे खराब होने लगती है किसी में 5%, 10%, 20%, 25%, 60%, 90%, 90%, 100% फिर भी वह बंदा चल रहा फिर रहा होगा क्योंकि अगर आप दौड़ते फिरते exercise करते हैं तो 100% blockage से natural bypass बन जाते हैं वह या दिरे-दिरे blockage होता है exercise करते रहते हैं अच्छी lifestyle तो natural bypass बन जाते हैं वह जानना है तो उसके बार मेरा अलग से वीडियो है नाच्रल bypass का यहां बात हो रही है heart attack की सो heart attack में पहला symptom होता है कि घवराट होती है पसीना आ सकता है अगर आपको घवराट है पसीना आ रहा है चाती में दर्द है चाती के आसपास दर्द है आपको लगता है आपको risk factor है आपको smoking करते हैं cigarette पीते बीडी पीते तंबाकू खाते हो blood pressure है sugar है मोटापा है या फिर family history है stress जादा लिते नीन नहीं आती है तो इन सब कारण उसे heart पर unnecessary stress चलते हुए heart attack आ सकता है तो जाके तुरंत ECG कराओ जिजकना नहीं है ECG कराना है और एक blood test आता है troponin troponin drop T drop I इसको कराना है यह चाती में दर्ध होने के दो घंटे के बाद एक high sensitivity वाला आता है HS high sensitivity droponin दो घंटे के बाद positive आएगा positive negative अगर heart में attack हो रहा होगा अगर high sensitivity नहीं है तो चार घंटे के बाद दूसरे वाले test है चार घंटे के बाद positive आना शुरू होगा पहला negative आया मानलो दो घंटे बाद पहले दर्ध हो आभी शुरू के अभी कर दिया negative आइसका मतलब यह नहीं heart attack नहीं है और जो clot होता है उसको खीचके सक करके निकाल लेते हैं और वहाँ पर यह फिर बनना हो जाए इसलिए शला लगा देते हैं इसको एंजिप्लासिटी कहते हैं एंजिप्लासिटी क्या है कैसे उसके उपर भी वीडियो एंजिग्राफी पे भी वीडियो है इसको ECG, TMT, Stress, Eco, Stress, Thallium सब पे अलग डिटेल वीडियो है जाके देखो लाइफ आफ्टर एंजिप्लासिटी के बारे में भी वीडियो है वह जाके देखो राइट स्टन्ट की कोई लाइफ नहीं होती स्टन्ट कभी बन नहीं होता यह सब बक्वास चीजें हैं यह सब फा लेएख नहीं बार तो दूसरी बार बन सकता है और तो दूसरी बार भी बन सकता है वैसे एक बार हाट अटायक आख दो पिरशे आ सकता है इसलिए दवा खानी पड़ती है तो यह हुई बात सारी आट इटक की अब आपके सवाल लिये जाते हैं सबसे पहले हम सूपर चैट पे आते हैं सूपर चैट का पहला सवाल सर आई नीड यूर हेल प्लीज आयम हीर अजाज शेख जी प्लीज आस्क देन वी एग फॉर सर वे प्रोटीन कॉंसंट्रेट और आईसोरेट के बारे में बताओ विच वन शुड़ आ प्रिफर डजन्ट माटर इट शुड़ जस्ट हैव 70% अबव प्रोटीन का कॉंसंट प्रोटीन की मातरा 70% से उपर हो तो चल जाएगा डजन्ट मैटर सस्ता ले लो कोई बात नही पेंफुल लाइपोमा एन अब्डॉमन एनी ट्रीटमेंट फॉर एट लाइपोमा के लिए पेंफुल है एकसीजन सीधा निकल वालो डोंट इवन थिंक अबाउट सेकंड थॉट और कुछ मत करो राइट मेरी आईज डिस्चार्ज होती है और थोड़े थोड़े देर म्यूकस की प्रॉब्लम हो जाती है देखें कई बार यह होता है कि आप पानी कम पी रहे हो तो म्यूकस आइस का डिश्चार्ज गाड़ा है इस वजह से वहां पर ड्रेनेज नहीं हो पा रहा कई बार आपको आइस पर मसाज करना करवाना पड़ेगा यह लाक्रीमल ग्लाइ यह वहां infection तो नहीं है that kind of a thing infection लगेगा तो आइड्रॉप से लेके गोलियों तक वो दे सकते हैं so your treatment is simple you can also do some रेकर मसाज उसमें इनर थाइड में ऐसे ऐसे मसाज करनी है उससे भी थोड़ा help मिल सकती है but then it will work definitely or not यह मैं अभी नहीं कह सकता सत्रिकाल जी कोवन सिंग जी TMT normal reason of pain muscular pain muscular pain dehydration से पें vitamin D deficiency से पें gas का पें gastritis से पें आपको shoulder में pain gall bladder से भी हो सकता है right shoulder में pain testicular tumor से हो सकता है right shoulder में pain तो बहुत सारे pains reference pains होते हैं है जरूरी नहीं है वह हाट काई pain है सौ कारण हो सकते हैं चाती के असपास दर्द होने के heart attack से जान जाती बाकी से नहीं TMT normal है तो खुश हो जाओ at least heart attack तो नहीं है कि वोइस कम है सो सौरी यार पहले पता होता तो ऐसे उपर उठा लेते हैं आज दूसरा वाला माइक लिया था सो सौरी गाईज वोइस के लिए आल राइट हर सटेस्टोस्टिरोन टेस्ट के एक बार कर दिया तो वह कितने महीने तक सेम लेवल हर दिन बदलता है सुबह अलग शाम अलग ऐसा होता है एक अवरेज देखा जाता है अगर अगर लाइफ सेम है तो टेस्टोस्टिरोम ऑल्मोस सेम रहेगा सुबह का टाइम पर करोगे 8 बजे खाली पेट तो सही सेम मिलेगा बाकि आप रेगुलर करना चाहते हो हर दो चार इसको हाट अटेक आ चुका है उसको भी नैचरल बॉडी बिल्डिंग में कोई धिक्कत नहीं है बस उनका एक ही रूल है लो वेट से एक्सराइज करनी है है यह वेट से नहीं करनी है यह लो वेट से टाइम अंडर टेंशन बढ़ा लो वेट से अलो लो वेट से अलो जादा गैस बनती है बार बार ढकार आती है जी गैस के लिए आप कुछ दिनों के लिए टैबलेट ले सकते हो गैस की या फिर खुब जादा पानी प्यों एक गंटा पहले दो गंटे के पाद और एक टाइम पर खाना आदा कर दो यह करके देखिए गैस के बहुत सारे कोलेक्स्ट्रोल 121 LDL 80 Triglyceride 100 HDL 19 HDL है कैसे बढ़ा हूं क्या बढ़ाना है HDL HDL बढ़ाने के लिए exercise बस exercise exercise और कुछ नहीं bad breath bad breath can be many things oral examination कराओ एक dentist को जा कि दिखाओ और एक बार अपना क्या बोलते हैs oral examination से पता चलाएगा कि fungus फंगस तो नहीं कीड़ा बीड़ा तो नहीं है मुह में कई बार हमें पता नहीं चलता और होता है जी हाँ जी हाँ एक बार dentist को दिखाओ भूक ही नहीं लग रही है सुबा नाश्टे में दो ट्रोश खाता हूँ और चावल एक मुठी दोपहर रात को एक रोटी वेट फिर भी लॉस नहीं हो रहा क्या ये डायेट के भूक लगना बंद हो गई है वेट कम नहीं होई कैसे होगा जगमीर जी सारा तो कार्बो आइड को ऐड़्यी को सिरेफली अमॉजि 서ूट डि और नाश्यवी गविव एक उपक्रण्य इं अन नौनाइनस भाटे राएट साही नहीं है ढ साही निहीं है किर्पेश कालश जाके कमसे कम एसी गराम सौंग प्रोटीन दिन में तो स्फानछ गूम सासी गराम तो ग्राम तो द सवाल I used to smoke around 10 to 15 cigarettes a day but I have stopped it I need just 10 minutes of yours can I talk to you over phone yes you can talk to me over phone for 10 minutes after paying my fees उसके लिए आप डॉक्वाइज अप्लिकेशन या लाइबरेट अप्लिकेशन से यह करिये कंसल्टेशन शुरू करिये और वहां पर option होता है फोन कॉल का वहां से फोन कॉल का option ले लीजिए मैं उसी दिन आपको फोन करके बात करूंगा जैसी क्या फ्री फ्री होंगा और एड ट्रेडमिल रणिंग एट वैल केम बचा बारा किलोमेटर पर आवर फ़ाइब ट्री टैम्स फ्री टैम्स वीक गूट फर हाट और पार हाट फॉर फॉर्स वहां पर सेशन धाई घंटे कार्डियो है भगवान क्या मैराथान भाग नहीं आ कोई प्रॉब्लम नहीं है दाही गंटे मेरे साफ से तो बहुत मुश्किल होते हैं मेरे लिए भी आप डेली बोलते तो मैं बोल देता भाया रेस्ट लो बाकी तो आपने कर रखे हैं मेरे को लगता है मेरे दस सवाल हो चुके हैं अब मैं ले रहा हूं सिर्फ सवाल हाट के राइट मैं एक बार उपर से देख रूओ फिर बाद में सब्सक्राइब रोग दिया एक दो तीन च पांच छे साथ आठ नौ दस दस हो गए दस का ग्यारा हो गए अब आईए अब नीचे थले थले और हाट के सवाल पूछिए सर जी फॉलिक टैबलेट के बारे में मैं नहीं बता सकता हूं शौरी मिश्टर कामरान जी सर प्लस माइनस होती है सलूशन बताओ पल्स मिस होती ह पल्स मिस होती है उसका सलूशन ऐसा है कि आपको एक बार ECG और एक बार होल्टर और ECO कराना पड़ेगा ताकि आपको पता चले पल्स जो मिस होती है वो क्या होता है कभी-कभी skipped beat आती है कभी-कभी premature beat आती है तो अगर premature beat है skipped beat है तो उसका कारण ढूंडा जाता है सब्सक्राइब आपको अब नीचे नीचे लिखिए हाट के दिल को जिद्धी क्या है जिन्दगी बार अच्छा कैसे रखो खुश रखो दिल को खुश रखो बस बहुत ज़रूरी चीज है राज जी प्रिया को ढूंड लीजे अपनी राज की प्रिया क्या बात दिल को खुश रखिये दुखी मत रखिया आपका दिल हमेशा रहेगा और खुश रखने का बेन फंड़ा है अच्छा खाओ अच्छा सो अच्छा बोलो अच्छ जागो और अच्छा बाते करो जगडे मत करो रो नहीं खुश रहना सब्सक्तिन ढृब्खक जिन्देगी भर किसी साय हुए हुए अफिया लेफ ब्र्स रिलीट घरैस्थ सर्थ चैस्ट कैसे प्रैंस पास सोट किरुए हाट इंच्रायल औत्व में अई ससक्ता है हमार से आप दबा नहीं सकते हार को में पर नहीं हलने डूलने से बढ़ता काम होता नहीं है चलने से बढ़ता कम पर चलने से हocal और फिर कोईस्चेन हाट के खार्ट का सवाल सर्मा इसी सी जगस नॉर्मल बट इस इस पेर इूंस इं आप के सब्ल Sick ṍarenth Skills Department 1여ân 557- translate भाज के स Gesichtर 2 में लेकर एक सिर्डेकते कि वाज के कि अटेकर फिर पार सीTम्त के सिर्डी कांस आपको हटाय सकता है वाज हो सिर्ड और गस्ट्रेस उप सकते हैं वाज के हरा सिविलेकर ब्रशनी सेलतर क्मेश चलिए अपके सकते हैं Mostly your damage should have been reversed from your most part of your body except your lungs. बई लंग में जो है वो है वो कच्छरा जम्मा हो गया वहाँ पे जो तार है, कोल तार है वो जीरो नहीं हो जाएगा भाईया. लंग की ऐसी ताशी हो चुकी है, हो चुकी है, ठीक है, except your lungs, some part of your lungs have उसको side कर दिया, बट हो सकता है आपकी arteries में वो पुरानी elasticity आ गई, आपका और दूसरी इंसान का heart attack का risk सेम है, 8 साल के बाद, 10 साल के बाद, बिलकुल सेम है. साबुदाना जाँआप benefits के हैं heart के लिए, जी साबुदाना एक simple सा carbohydrate है, उसका कोई ऐसी खास specific benefit नहीं है. Ejection fraction 20, how can we increase, you don't increase the ejection fraction, you increase the heart, you basically decrease the pressure on the heart, blood pressure, heart rate, sugar and exercise. This pressure, heart rate, sugar control रखो, exercise regular करो, your heart function might increase from 5 to 10% regular exercise. Water intake is also good for heart, yes, water intake is very good for heart depending upon the heart function. Pumping power, pumping power, जितना कम उतना कम पानी पीना होगा. अगर pumping power आधा है, यहने 60% normal pumping होती है, 30 है, तो आधा पानी पिराए पड़ेगा, यहने 3 लिटर की जगा, 1.5 लिटर, उससे भी कम है, 20-25% है, तो एक लिटर, simple. Sir, okay, then, aortic dissection के operation के बाद life कैतनी होती है, ऐसा कुछ निये, depend करता है, aortic dissection का proper time पर सही operation हो जाए, तो, it might be very, fairly, good as new, it can also be possible, depending upon proper, उसके ओपर कितना अच्छा operation हो है, उससे पर डिपेंड करता है, Okay, what's the plan? I'm live, आप, आप बता दो मैं को, मैं बंद कर दो मैं जब बलो क्या आप, what is heart exercise, heart exercise is cardio, anything which increases your heart rhythm, okay, anything which increases the heart rhythm, it is heart exercise, okay, okay, triglyceride 400 है, exercise करो, और तला चिकनाई वाला तेगी, बटर मक्छन मलाई, मत खाओ, एक महीने बाद फिर से triglyceride कराओ, कम हो जाएंगे, exercise करो, पंदरा मिनिट रोज भगाओ, challenge your body, tell me about varicose veins after angioplasty, मतलब ये क्या बात हुई, varicose veins नहीं होती है after angioplasty, ये कौन सी बात हुई, नहीं technology, angioplasty के बाद varicose veins नहीं होती है, varicose veins नहीं होती है, इस नहीं है, इस नहीं है कि आपको इंस नहीं है, इसका वीडियो अलग से है जाके देख सकते हो, कभी-कभी हाट में पेन होता है, टेस्ट करा लो, पानी खूब पियो, exercise करो, and don't worry about it, I am able to, I am unable to resist ice cream and ras malai, is it safe to have once a month or should I never had it, absolutely it's okay to have once a month, भाया ऐसा नहीं है कि आपको इंसे दूर रहना है, रोज नहीं खाना है, once a month ले सकते हो, मेरे तरफ से बिल्कुल permission है आपको, ठीक है कोई बोलेगा बोलना, डॉक्टर ने बोला है, once a month लेने में कोई दिकत नहीं है, एक दो पीस, पूरा एक के किलो नहीं खालेना, okay, can we get what causes jaw pain, jaw pain can be related to the heart, it can be related to muscular pain, can be related to dehydration, can be related to tooth problems, right, आपकी fat loss diet, मेरी fat loss diet simple, भाई साब मैं रोटी नहीं खाता, एक रोटी खाता हूँ, जब घर वाले सिर्फ रोटी बनाते हैं, तो एक रोटी खाता हूँ, बाकी सबजी खाता हूँ, जब घाल चावल बनाते हैं, तो दाल जादा खाता हूँ, चावल कम खाता हूँ, और जब बाहर रहता हूँ, तो सिर्फ चिकन खाता हूँ या फिश खाता हूँ, बाहर रहता हूँ का मतलब जब हॉस्पिटल में रहता हूँ, I just have this thing, कि अपने बोडी के अंदर प्रोटीन जाना चाहिए, जब घर में हूँ, प्रोपर प्रोटीन नहीं मिला, सिर्फ सुबह से दाल खाई है, रोटी खाई है, सबजी खाई है, तो फिर दबा के दूद, दाई, पनी, दसी, चाच, चाच ले लो, मेरा लेफ्ट चेस्ट निपल अल्वेस पेन करता है, जब चेस्ट अल्सों पेन होता है, जब बहुत रहता है, क्या यह हार्ट रेटेड हो सकता है, बिलकुल हो सकता है, आप अपना ECG, ECO, TMT कराएं, ऑके मैंने TNT टेस्ट कराया था, सब्सार अंतने बातरों की अंपना है, अफ्साट करे बिल्न अल्वागाबो घ्राइंगी यह जाएगा अभी आएगा थोटी दिर में फाट वाला वीडियो in my fitness and nutrition channel. Go and watch it there. All right. No, there is no procedure to clean the lungs. There is no procedure to clean the lungs and it's not it's not possible. Primary first add treatment for primary first treatment for heart attack. Primary first treatment is get an ECG confirm its heart attack. ECG के बाद में loading होती है. Anti-platelets की blood thinners दिये जाते हैं. Anti-platelets are the primary treatment. Okay, watch करना पड़ता है. Okay, Ajaz जी, ECG normal palpitation does not stop from last two months. Sometimes pain near heart, sometimes burning sensation like pinch for a few seconds and it goes. Again, it can be because of hyperthyroidism. Thyroid problem, electoral imbalance, kidney problems. So, एक बार आप अपने चेक अप करिये. क्योंकि palpitations का बहुत सारे कारण होते हैं. I would like to see your reports. और फिर मैं उसका treatment दूँगा. कई बार यह सिर्फ anxiety से होता है. कई बार यह विटामिन B12 deficiency और उससे anxiety के वज़े से फिर palpitation के साथ. यह जो आप sensation बोल रहे हो वो भी होता है. Burning sensation. So, ultimately a patient needs to be seen. And if you are a person, you can test for B12 deficiency. And it can be good. 28 साल की उमर में heart attack आ सकता है. अभी मेरा video आया था. वो देखिए. Young heart attack के video देखना. How do you work so hard and keep yourself motivated? Give your secret. I get tired after 12 hours in office and get fed up. You get fed up because, I don't know. अब हरे का mood अलग होता है यार. ऐसे थोड़ी है कि कि असका mood होगा. जेको खुश रहो. बहुत सिंपल सी चीज़ है. अभी देखो. अभी मेरी पीपी बोल रही है. जल्दी से बंद कर गया. खुलता नहीं है ब्लॉकेज. नाचरल बाइपास निकल जाती है. नाचरल बाइपास आ जाती है. जहां ब्लॉक होता है उसके साइड से निकल जाती है. और वो बोलती है ओके आपकी ज़रूत में है. ब्लॉकेज रहे है. ब्लॉकेज रहे है. आपको पता चल जाएगा राइट इसी जी को नॉर्मले ट्राइगलेस राइट बड़ा हुए एक्ससाइस करो तेल घी बटर मक्षन मलाई कम खाओ दाट इस नाथिं अलस तो बीड़न ओके गाईज टुडेज टॉडेज टॉपिक इस ओके और और कल मिलते हैं बबाई सी यू ठुमॉरो भाई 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 इससे पहले पिकाले आप पड़ें तेस किटी